हेलो दोस्तों, Kamai Ka Adda यूट्यूब चैनल में आप सभी का स्वागत है। आज यहाँ पर हम डिस्कस करेंगे दो फास्ट ग्रोइंग इलेक्ट्रिक व्हीकल कंपनियों के बारे में, जिसके अंदर आने वाला समय काफ़ी ब्राइट है। और दोस्तों टाटा मोटर, अशोक लेलैंड ऐसे कंपनियों से भी काफ़ी तेज़ी से और यहाँ पर बढ़िया बिजनेस मॉडल का इनके पास एडवांटेज भी है और रिटर्न्स भी। आपको मैं कंपेयर भी कर कर दिखाऊंगा, इनके रिटर्न्स आप देखेंगे तो चौंक जाएंगे, क्योंकि पैसा निवेशक का बहुत यहाँ पर अच्छा खासा इन कंपनियों ने किया है और आने वाले समय में भी बहुत बड़ी ग्रोथ इन कंपनियों के अंदर है, जो आज यहाँ पर हम डिस्कस कर रहे हैं। ऐसे तो एडवांटेज इनके पास इलेक्ट्रिक व्हीकल के ऑलरेडी है, बट दोस्तों ग्रीन हाइड्रोजन पर चलने वाले भी यहाँ पर व्हीकल के लिए ये काम कर रहे हैं और इलेक्ट्रिक व्हीकल के साथ ही इनके पास दूसरे भी बिजनेस के एडवांटेज है जो इनका प्लस पॉइंट है। तो ऐसे कंपनियों पर हमारी नज़रें रहनी चाहिए। देखिए, कुछ बड़ा कर कर दिखाने की जो कंपनियों में यहाँ पर जैसे कि परफॉर्मेंस की जो स्ट्रेंथ दिखाई देती है, वैसे कंपनी पर हमारी नज़रें रहनी चाहिए। और दोस्तों ऐसा नहीं कि सिर्फ ये बनाते हैं, इनको हज़ारों करोड़ों के आपको दो चार दिनों में एक दो तो भी ऑर्डर के न्यूज़ देखने को ही मिलते हैं। अभी यहाँ पर देखिए, खरीदना नहीं खरीदना वो आपका पूरा डिसीजन रहेगा, बट अगर आप फर्दर स्टडी करेंगे कंपनीज को तो आपको बहुत अच्छे से पता चलेगा कि इनके अंदर क्या-क्या स्ट्रेंथ है। तो वीडियो अच्छा लगे, मेरे एफर्ट पसंद आए तो Kamai Ka Adda इस यूट्यूब चैनल को लाइक सब्सक्राइब करना, कमेंट में बताना दोस्तों कोई क्वेश्चन क्वेरीज आपके माइंड में यहाँ पर हो तो। यहाँ पर हम दोस्तों फर्स्ट कंपनी के बारे में डिस्कस करते हैं, जिसका यहाँ पर जो बिजनेस मॉडल है electric vehicle charging station provide करने का भी, और दूसरे भी कंपनी के पास आपको कुछ इंटरेस्टिंग जो बिजनेसेस देखने को मिलेंगे। जैसे कि फर्स्ट अगर यहाँ पर हम देखें तो कंपनी के पास 16 चार्जिंग स्टेशन ऑपरेशनल चल रहे हैं, ये खुद चला रहे हैं, और दोस्तों 24 अंडर डेवलपमेंट है और ये डिटेल्स बदलते ही रह रहे हैं। यानी कंपनी अपने बिजनेस को एक बड़े लेवल पर इलेक्ट्रिक व्हीकल के मैन्युफैक्चरिंग के साथ ही उसके चार्जिंग स्टेशन के भी बिजनेस पर फोकस करते हुए आपको देखने को मिलेगी। ये तो एक बिजनेस हुआ। नेक्स्ट अगर यहाँ पर हम देखें तो कंपनी ने दोस्तों टेक्नोलॉजी पार्टनरशिप की है, agreement with B Y D until 2025 for supply of batteries. तो ये एक यहाँ पर इनके पास एडवांटेज आपको देखने को मिलेगा। एंड नेक्स्ट दोस्तों जो मेजर इसका बिजनेस है वो है इलेक्ट्रिक बस मैन्युफैक्चरिंग करने का। सुप्रीम क्वालिटी के बस ये बनाकर बेचती है कंपनी। और दोस्तों मुझे यहाँ पर बताने की ज़रूरत नहीं पड़ेगी, अगर इसके आप यहाँ पर डिटेल्स को देखेंगे तो आप बहुत अच्छे से पता कर सकेंगे। हम जिस कंपनी के बारे में बात करें उसका नाम है ओलेक्ट्रा ग्रीनटेक। इस कंपनी की इतनी खासियत है कि इसके अंदर दोस्तों लगातार हमें न्यूज़ देखने को मिलते ही रहते हैं। हज़ारों करोड़ के जो इनको बस मैन्युफैक्चरिंग के कॉन्ट्रैक्ट मिलते हैं, गवर्नमेंट यहाँ पर हम दूसरे प्राइवेट भी ऐसे बहुत से ऑर्डर्स इनको मिलते रहते हैं। और ये कंपनी की खासियत क्या है, ये ग्रीन हाइड्रोजन पर चलने वाले भी बसेस वगैरह बनाना स्टार्ट कर चुके हैं। बहुत बड़े लेवल पर कंपनी काम कर रही है और इसके पास दोस्तों बहुत अच्छे यहाँ पर आपको बिजनेस के एडवांटेज देखने को मिलेंगे। और कंपनी यहाँ पर जैसे कि ऐसा नहीं कि बहुत बड़ा मार्केट कैप है या बड़ी बन चुकी है, अभी भी कंपनी मिड कैप कैटेगरी में आती है। चौदह हज़ार सोलह करोड़ का इसका मार्केट कैप है। पी रेशो से ज़रूर ये स्टॉक महंगा है, बट दोस्तों ये स्टॉक क्वालिटी वाले हैं और इनके अंदर बिकवाली ज़्यादा होती ही नहीं है। अगर आपको डिस्काउंट मिले तो आपकी नज़रें ऐसे कंपनियों पर होनी ही चाहिए। अगर आप इसके क्वार्टरली रिजल्ट देखेंगे, बिल्कुल अंडरस्टैंडिंग करना, रिजल्ट को देखना क्यों है। किसी भी कंपनी को जब भी आप यहाँ पर देखें तो पूरी तरीके से दोनों आंखों से अंडरस्टैंडिंग करें कि दोस्तों कहाँ पर क्या हो रहा है। अगर आप यहाँ पर इसके क्वार्टरली सेल्स को देखेंगे तो सितंबर में 307 करोड़ का था, जो बढ़कर 342 करोड़ हो गया। और प्रॉफिट अल्सो देख लीजिए 19 करोड़ से 27 करोड़ हुआ है। ऐसे ही किसी भी कंपनी में हम निवेश करने से रिलेटेड सोच नहीं सकते। अगर हम इन्वेस्टर्स की बात करें तो इस कंपनी में प्रमोटर ने कहीं पर भी एक शेयर बेचा नहीं। और दूसरी बात क्या है तो एफ I S का देखिए सात परसेंट का स्टेक, डी I S के पास zero point one five percent का स्टेक और पब्लिक के पास 42 परसेंट। अभी ये जो पब्लिक की होल्डिंग है उसमें भी दूसरे आपको निवेशक कुछ देखने को मिल जाएंगे, वो भी आप यहाँ पर देख सकते हो। अब दोस्तों जो नेक्स्ट स्टॉक है उसके बारे में भी यहाँ पर हम डिस्कस करेंगे, जिसको बहुत बड़े यहाँ पर कॉन्ट्रैक्ट मिले हैं। तो चलिए यहाँ पर स्टार्ट करते हैं डिटेल्स को अंडरस्टैंडिंग करना। तो चलिए मैं आपको अब उस कंपनी के बारे में बताना, यहाँ पर पूरे जो कंपनी के पहले कब से स्टार्टिंग हुई है वो भी बताता हूँ। 1983 में कंपनी स्टार्ट हुई है और कंपनी का नाम है जे बी M auto limited. ये कंपनी ऑटोमोटिव बिजनेस के अंदर मैन्युफैक्चरिंग करती है, सेल करती है मेटल सीट, कंपोनेंट्स, टूल्स और बहुत सी ऐसी चीज़ें दोस्तों। एंड इस कंपनी को जो अभी यहाँ पर कॉन्ट्रैक्ट मिला है उसको थोड़ा मैं पहले कवर करता हूँ, जिससे आपका अंडरस्टैंडिंग लेवल यहाँ पर और बढ़ जाए। कंपनी के बारे में आप जितना समझेंगे उतना ही आपको बढ़िया रहेगा। तो चलिए देखिए, यहाँ पर हम जैसे कि न्यूज़ को पहले समझने के बाद में आगे हम बात करेंगे। JBM auto bags rupees seven thousand five hundred crore order. देखिए दोस्तों, इलेक्ट्रिक बस के कितने बड़े-बड़े ऑर्डर इनको मिले हैं और ये कोई न्यूज़ मैं पुराने नहीं बता रहा हूँ, आपके आगे है ये छः आवर्स पहले की न्यूज़ या यहाँ पर तो दो आवर्स पहले की न्यूज़ है, ऐसा यहाँ पर आपको देखने को मिलता ही होगा। तो कंपनी में कितनी स्ट्रेंथ है वो आप यहाँ पर अंडरस्टैंडिंग कर सकते हो। इतने बड़े-बड़े हज़ारों करोड़ों के ऑर्डर इनको मिलना कोई छोटी बात नहीं है दोस्तों। तो ये सबसे बड़ी स्ट्रेंथ है। अब चलिए हम कंपनी को समझ लेते हैं कि कंपनी में क्या-क्या खासियत है बोलकर। यहाँ पर दोस्तों जैसे कि जेबीएम ऑटो लिमिटेड की बात करें तो इस कंपनी का आप बिजनेस डिवीजन देख सकते हैं। इसके अंदर आपको ऑटो कंपोनेंट्स से रिलेटेड, बस, इलेक्ट्रिक व्हीकल से रिलेटेड, ईवी एग्रीगेट से related, EV charging infrastructure related, renewable and यहाँ पर इन्वायरमेंट मैनेजमेंट, ऐसे आपको बिजनेस डिवीजन देखने को मिलेंगे जो कि कंपनी के लिए और कंपनी के शेयर होल्डर के लिए बहुत ही एडवांटेज वाले हैं। ऐसा कोई बिजनेस है क्या दोस्तों जो ये चल नहीं सकता है? बिल्कुल, यहाँ पर कंपनी का बिजनेस मॉडल ऐसा है कि हर वक्त चलेगा, ऐसा बिजनेस है। और इसके आप मैन्युफैक्चरिंग कैपेबिलिटी देख सकते हैं, सत्रह मैन्युफैक्चरिंग यूनिट्स हैं इनके पास और हरियाणा, यूपी, महाराष्ट्र, गुजरात, एमपी, राजस्थान, तमिलनाडु ऐसे अलग-अलग स्टेट में आपको इनके बिजनेस के यूनिट्स देखने को मिलेंगे। और यहाँ पर आप दोस्तों और भी कंपनी के क्लाइंट वगैरह देख सकते हैं। अशोक लेलैंड यहाँ पर आप जो बड़ा एक क्लाइंट देख सकते हैं और अदर भी Tata, Hyundai, Escort, Mahindra, Honda, Force Motors ऐसे बड़े क्लाइंट्स इनके आपको देखने को मिलेंगे। और अभी तो इलेक्ट्रिक व्हीकल से रिलेटेड भी इनको कॉन्ट्रैक्ट ऑर्डर मिला है, तो आप ये भी समझ सकते हो इनके जो सब्सिडी कंपनीज है उसका एडवांटेज भी इनको मिलेगा। तो बहुत बड़ा प्लेयर ये बन सकता है और बनेगा भी। और इसका मार्केट कैप देखिए बाईस हज़ार पाँच सौ उन्यासी यहाँ पर करोड़ का है और ये भी पी रेशियो से स्टॉक महंगा ही है। इसका रिटर्न ऑन इक्विटी और रिटर्न ऑन कैपिटल एम्प्लॉयड एक आ, यहाँ पर मॉडरेट लेवल पर है, ऐसा नहीं कि बहुत सस्ते या बहुत महंगे हैं। और दोस्तों इसके भी शेयर होल्डिंग आप कंपनी की देखेंगे तो प्रमोटर के पास स्ट्रॉन्ग हैंड में आपको 67% स्टेक देखने को मिलेगा। एफआईएस के पास 2.5% या लगभग 3% के करीब है। डीआईएस के पास नॉर्मल स्टेक है और पब्लिक के पास 29। अगर इस कंपनी के हम रिजल्ट्स की बात करें क्वार्टरली बेसिस पर तो धमाकेदार तरीके से रिजल्ट है। देखिए सेल्स सितंबर में कितना था, 231 करोड़ का, जो बढ़कर 1346 करोड़ का हो चुका है। एंड दोस्तों अगर आप प्रॉफिट देखेंगे 49 से बढ़कर 52 हो गया और ईयरली बेसिस पर तो कंपनी आग लगा रही है। बिल्कुल आपकी नज़रें ऐसे कंपनी पर होनी चाहिए दोस्तों जिनके अंदर स्ट्रेंथ हो। और वैसे भी आप देख सकते हैं ओलेक्ट्रा ग्रीन टेक का जो शेयर है अभी 1700 पर चल रहा है, जो कि 2200 पर चलता था। तो अभी आपकी धीरे धीरे इस कंपनी पर नज़रें रहनी चाहिए। आपको जैसे ठीक लगे वैसे आप इनके बारे में सोच सकते हो। अभी यहाँ पर JBM ऑटो लिमिटेड की बात करें, ये शेयर अभी 1900 पर ट्रेड कर रहा है, जो कि 2400 पर ट्रेड करता था। तो इस पर भी आप फोकस कर सकते हो जैसे आपको ठीक लगे। देखिए पैसा तो कमा कर दिया है और आप दोस्तों कंपेयर भी करेंगे ना, ये जेबीएम जो ऑटो लिमिटेड है इसका कंपैरिजन मैं आपको टाटा मोटर्स से कर कर दिखाता हूँ और फिर आपको देखने के बाद में पता चल जाएगा। देखिए टाटा मोटर्स, ये देखिए रिटर्न्स यहाँ पर आपके आगे ही है, रिटर्न कौन और कितने अच्छे दे रहा है। अभी छः महीने में रिटर्न देखेंगे तो दोनों के आपको यहाँ पर देखने को मिलते ही होंगे कि कितने हैं, 31 और टाटा मोटर्स के आप देख लीजिए। अगर हम एक साल के रिटर्न्स की बात करें तो दोस्तों यहाँ पर सबसे बड़ा चौंकाने वाला अगर रिटर्न है वो तो है जेबीएम ऑटो लिमिटेड का, कितना 207% का। तो आप ये और ये टाटा मोटर्स का देखेंगे तो कितना है 132 का। और पाँच सालों में देखेंगे तो भी आपको टाटा मोटर पर भारी पड़ते हुए नजर आएगा जेबीएम। तो आप देख लीजिए ये ऐसा है जो कंपनीज के अंदर स्ट्रेंथ है वो तो बिल्कुल आपको परफॉर्मेंस कर कर दिखाएंगे ही, ये बात आप अंडरस्टैंडिंग कर सकते हैं। लास्ट डिसीजन आपके रहेंगे दोस्तों। Thank you so much.